हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग? तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ मीठी tikiya यानी कि खस्ते की रेसिपी। तो एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ मैं ये रेसिपी आप तक शेयर करूँगी और बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी ये बनके रेडी भी हो जाता है और बहुत ही कम चीज़ों में, इसमें कुछ ज़्यादा चीज़ें नहीं लगती हैं और बहुत ही टेस्टी ये बनके रेडी होता है। तो चलो इसे बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने ले लिया है यहाँ पे दो कटोरी मैदा। आप चाहें तो किसी भी गिलास से, कटोरी से, कप से नाप के ले सकते हैं। तो मैंने इसी कटोरी से दो कटोरी लिया है मैदा। आप चाहें तो आधा गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। तो ये मैंने देखिए इतना थोड़ा सा खाली ही रखा है और इतना मैंने लिया है ये बारीक वाली सूजी यानी कि रवा। आप चाहें तो पूरा भर के ले सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा खाली रहेगा तो सही रहेगा। दो कटोरी मैदा लिया है, एक कटोरी हमने इसमें रवा लिया है और ये मैंने एक कप लिया है सूखा वाला जो नारियल आता है उसे मैंने लिया है। तो इसे मैंने हाथों से अच्छे से कद्दूकस करके लिया है। आप चाहें तो लच्छा वाला जो आता है ना वो ले सकते हैं नारियल। और यहाँ मैंने डाल दिया है आधा कटोरी, ये है इसी कटोरी से। अब मैं इसमें डालूँगी कुटी हुई हरी इलायची। इस तरीके से मैंने दरदरा सा कूट लिया है बस, और इसमें कुछ भी नहीं जाएंगे। अब हमें इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है हाथों से मसलते हुए। इसमें हमने जो रिफाइंड तेल डाला है और यहाँ मैंने ले लिया है आधा कप ये है दूध। दूध हल्का सा गुनगुना है और इसी कटोरी से मैंने डेढ़ कटोरी इसमें लिया है चीनी। मैंने कहा ना, आप गिलास से, कटोरी से, कप से, किसी से भी आप मेजरमेंट कर सकते हैं। तो इसी कटोरी से मैंने ले लिया है डेढ़ कटोरी चीनी और अच्छे तरीके से इसे चला देते हैं कि जो चीनी है अच्छे से घुल जाए दूध में। अगर आप चाहें तो पानी से भी इसका आटा तैयार कर सकते हैं, लेकिन दूध से बहुत ही अच्छा बनता है। तो देखिए मैंने हाथों से अच्छे से मसल मसल के इसे रेडी कर ली हूँ। और जो हमने ये नारियल कद्दूकस करके डाला है ना, उससे बहुत ही अच्छा लगता है ये खस्ते में टेस्ट, क्योंकि ये थोड़ा ऑयली भी रहता है और जो बुरादा रहता है वो सूखा रहता है, तो उससे कुछ ज़्यादा टेस्ट अच्छा नहीं आता है। ज़रूर से इसी वाले नारियल को आप भी कद्दूकस करके ऐसे इसमें ऐड करें। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा ऐसे ही दूध और चीनी का जो हमने घोल बनाया है वो डालते जाएंगे और इसका थोड़ा सख्त ही आटा रेडी करेंगे। हमें इसका आटा जो है नरम नहीं रखना है, थोड़ा सख्त ही रखना है, तभी जो खस्ता है खस्ते जैसा बिल्कुल खस्ता बनेगा। तभी मतलब जैसे आप बनाएंगे इसे और इसे फ्राई करेंगे, बेलेंगे तो ये बिल्कुल भी टूटेगा नहीं और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा।
तो हाथों से ऐसी तरीके से मसलते हुए हमें इसका डो रेडी कर लेना है। तो बहुत ही आसान है, इस बार आप ज़रूर से बनाएं ये मीठी tikiya. और देखिए कितने कम चीज़ों में ये बनके रेडी हो जाता है। आप चाहे तो इसमें सफ़ेद वाला तिल आता है जो, वो भी ऐड कर सकते हैं, खसखस ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने एकदम सिंपल और बहुत ही कम बजट में बताया है ये खस्ता बनाना। अक्सर हमारे घरों में tikiya इसी तरीके से बनता है और हम लोग इसी तरीके से बना के और फातिहा दिलाते हैं। तो देखिए ये हमारा जो है खस्ते का डो रेडी हो चुका है। इसी तरीके से एक दो पंच लगा लेते हैं और उसके बाद हम इसे रख देंगे दस मिनट के लिए। अच्छे से ये इसमें जो सूजी हमने ऐड किया है वो भी अच्छे से फूल जाए। तो ये जब रख देंगे दस मिनट के लिए तो थोड़ा और भी सख्त हो जाएगा। तो उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए दस से पंद्रह मिनट मैंने इसे रख दिया था। देखिए कितना अच्छे से ये सेट हो चुका है, थोड़ा सख्त भी हो चुका है। तो इसी तरीके से हमें इसकी जो है लोइयाँ बना लेनी है। मैं इतने आटे में तीन लोइयाँ बना के रेडी करूँगी। आप छोटा बड़ा किसी भी आकार का बना सकते हैं, लेकिन जो हमें इसे बेलना है, इसकी रोटी तैयार करनी है, थोड़ी सी मोटी ही रखनी है। थोड़ी मोटी रहेगी तभी जो खस्ता है अच्छा बन के रेडी होगा। तो इसी तरीके से रोटी की तरह हम इसे बेल लेते हैं। और हमारी वीडियो आप लोग को अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल पे जो न्यू हो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लें। तो बहुत ही आसान है, देखिए मैंने इसे बेल के रेडी कर ली हूँ। अब हम एक गिलास लेंगे, आपके पास कटर है तो उससे भी काट सकते हैं, लेकिन मेरे पास नहीं है तो मैं एक गिलास ले रही हूँ और उसी से मैं ये काटूंगी। तो देखिए इतनी ही मोटी मैंने बेल के रेडी की हूँ। तो ये देखिए एक गिलास ली हूँ मैं और मैं इसी तरीके से इसे काट लेती हूँ। तो बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी ये बनता है। ज़रूर से बनाएं आप लोग भी और हमें कमेंट भी करें कि आप लोग की रेसिपी कैसी बनी। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें। तो देखिए इसी तरीके से मैं सारा कट करके रेडी कर लेती हूँ। बहुत ही आसानी से कट जाता है। देखिए ना ही हमने इसे ज़्यादा सख्त गूँथा है आटे को और ना ही ज़्यादा हमने इसे नरम गूँथा है। बहुत ही परफेक्ट है। तभी देखिए कितने आसानी से ये बन जा रहा है। तो देखिए और इसमें जो ये नारियल हमने ऐड किया ना, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। तो ज़रूर से आप लोग भी इसी वाले नारियल को इसमें ऐड करें, तभी जो असली इसका टेस्ट है ना वो तभी आएगा आपको खाने में। क्योंकि जो सूखा होता है जैसे उसे लच्छा बुरादा बोलते हैं, डेसीकेट कोकोनट बोलते हैं, जो बारीक वाला रहता है, उसका उतना अच्छा फ्लेवर नहीं रहता है जो इस वाले में रहता है। इसमें थोड़ा बहुत तेल भी रिलीज होता है, जो कोकोनट तेल होता है। तो देखिए इसी तरीके से मैं सारा बना के रेडी कर ली हूँ और बहुत ही आसानी से बन गया है। और हमारे वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच कीजिए, पूरा वीडियो देखिए। आप लोग स्किप करके देखते हैं तो फिर आ, बहुत ही तकलीफ़ होती है, क्योंकि हमारी फुल वीडियो आप लोग नहीं देखते हैं। बहुत मेहनत करते हैं हम लोग, सब लोग जितने भी यूट्यूबर हैं बहुत मेहनत करके वीडियो बनाते हैं। कितनी तकलीफ़ें होती हैं जब वीडियो बनाते हैं। तो प्लीज़ आप लोग फुल वॉच कीजिए। तो देखिए कढ़ाई में मैंने तेल रख दी हूँ, हल्का सा गुनगुना हो गया है। हमें जो तेल है ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, ज़्यादा गर्म रहेगा तो ऊपर से ये फटाफट से जल जाएंगे और अंदर के जो रहेंगे वो कच्चे रहेंगे और खस्ता बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। तो हमें तेल को हल्का फुल्का गुनगुना ही रखना है। तो मैं कढ़ाई में ऐसे ही सारे पीसेस को डालती जाऊंगी और इसे अभी मैं एक से दो मिनट के लिए टच नहीं करूंगी। अच्छे से पहले ये तेल में डूब गया है, देखिए अब थोड़े बहुत ये पकने लगेगा, उसके बाद मैं इसकी साइड चेंज करूंगी। तो देखिए कितना आसान है ना, कुछ भी नहीं इसमें ज़्यादा ताम झाम है, बस फटाफट से बनाइए और खाइए, बहुत ही यम्मी सा बन के रेडी होता है। तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करिए, मैं आप लोग से यही कहती रहती हूँ। और जो है मेरी वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। तो देखिए इसमें अच्छे से देखिए बबल से आने लगे हैं। तो अब थोड़े बहुत मैं इसे ऐसे ही हिला डुला देती हूँ कि नीचे चिपके ना, नीचे वैसे चिपकेगा नहीं, मैं थोड़ा बहुत ऐसे ही कर देती हूँ। अब हम रखेंगे इसे। तो देखिए मैं इसकी साइड भी चेंज कर रही हूँ। देखिए ये देखिए थोड़ी मोटी बेलो ना तो इस थोड़ा साइज इसका पकने के बाद इसका जो है साइज ये थोड़ा डबल हो जाता है। तो इसीलिए ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना चाहिए। तो ये जो है ना इसकी देखिए साइज़ इतना सही रहता है खस्ते की, यानी कि मीठी tikiya की। तो अब हम इसे उलटते पलटते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर अच्छे से कलर आने देते हैं। देखिए बहुत ही प्यारा कलर आया, बहुत ही खस्ता बना है। तो अभी तो थोड़ा ये नरम दिखेगा, अभी हम इसे रख देंगे। थोड़ा सा ये ठंडा जब होगा ना तो बहुत ही क्रिस्पी बन के रेडी हो जाएगा।
तो देखिए बहुत ही प्यारा कलर आया और बहुत ही यम्मी बन के रेडी हुआ है। तो ज़रूर बनाएं आप लोग भी। तो इसी तरीके से अब मैं इस सारे खस्ते को निकाल लेती हूँ, क्योंकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। अब हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो इसका जो कलर है ना थोड़ा डार्क हो जाएगा। तो ये अच्छा कलर है, ये ठंडा होने के बाद इसका कलर और अच्छा हो जाएगा। अभी आप लोग देखते जाइए। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ और बाकी के बचे हुए जो हैं मैं उसे भी इसी तरीके से फ्राई कर लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने सारा निकाल ली हूँ और जो बाकी के बचे हैं उसे भी मैं इसी तरीके से फ्राई कर ली हूँ। तो बहुत ही प्यारा कलर आ चुका है। अब इसे भी मैं निकाल लेती हूँ और सर्व कर लेती हूँ। आप सबको दिखाती हूँ कि कितनी यम्मी सी ये खस्ता मीठी tikiya बनके रेडी हुआ है। तो देखिए बहुत ही प्यारा कलर आया है और बहुत ही खस्ता बना है। तो ज़रूर बनाइए, बहुत ही कम बजट में इस बार मीठी tikiya आप लोग भी इंजॉय करें। और हमारी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड में शेयर भी कर देना। तो मिलते हैं एक और ऐसे ही नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।